नमस्कार दोस्तों, स्वागत है सभी का माई चैनल माई नॉलेज में और मेरा नाम है पिंटू भारद्वाज। तो दोस्तों, आज की जो वीडियो है, वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है आप सभी के लिए, अगर आप एक EPF के पेंशनर है। क्योंकि दोस्तों, आप सभी को पता ही है कि जितने भी पेंशनर्स होते हैं उनमें से सबसे ज़्यादा ओल्ड एज होते हैं, यानी कि सीनियर सिटीजन होते हैं, जिनमें से बहुत सारे को कुछ बेसिक्स वर्क करने में भी प्रॉब्लम होती है, जैसे कि चलने में, बैठने में, उठने में। लेकिन ऐसी सिचुएशन में अगर उनको अपने पेंशन से रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए होती है तो उनको EPF ऑफिस में विजिट करना पड़ता है, अगर उनका पेंशन EPF पेंशन के थ्रू आ रहा है, क्योंकि दोस्तों वहीं पे जाके वो इंफॉर्मेशन ले पाते हैं जो भी उनको चाहिए होती है। लेकिन दोस्तों आप सभी को बता देना चाहता हूं कि आपको अपने पेंशन से रिलेटेड बहुत सारी इंफॉर्मेशन आपको online मिल सकती है, जैसे कि आपका जो पेंशन है वो एक्टिव है या नहीं है, अगर वो एक्टिव है तो किस किस मंथ में आपको पेंशन मिली है और कितनी कितनी मिली है, ये भी आप online पता कर सकते हैं। और अगर आपको पेंशन नहीं आ रही है तो किस मंथ से आपकी पेंशन रुकी हुई है और किस रीजन से आपकी पेंशन नहीं आ रही है, किस कैसे आप उसको स्टार्ट कर सकते हैं, ये सारी इंफॉर्मेशन जो है, ये सारी जानकारी आप online ले सकते हैं। लेकिन सही जानकारी ना होने के कारण हमारे सभी पेंशनर्स को काफी प्रॉब्लम होती है। तो दोस्तों घबराने की जरूरत नहीं है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा डिटेल में कि कैसे आप online अपने पेंशन से रिलेटेड काफी सारी स्टेटस को चेक कर सकते हैं, काफी सारी क्वेरी online सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए हम अपनी लैपटॉप की स्क्रीन पे चलते हैं, वहां पे मैं आपको डिटेल में सारा कुछ बताता हूं। हेलो दोस्तों, तो ये देखिए मैं अपनी लैपटॉप की स्क्रीन पे आ चुका हूं और अगर आप मेरी लैपटॉप की स्क्रीन पे देख रहे हैं तो मैंने यहां पे ऑलरेडी EPF का पेंशन पोर्टल ओपन किया हुआ है, जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है। अगर आप चाहते हैं तो उस लिंक पे क्लिक करके डायरेक्टली इस पोर्टल पे आ सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि कैसे आप इस पोर्टल का यूज करके आप पेंशन स्टेटस का पता लगा सकते हैं, यानी कि कैसे आप चेक कर सकते हैं कि आपका पेंशन एक्टिव है या नहीं है। अगर आपका पेंशन एक्टिव है तो क्या आपको पेंशन मंथली मिल रहा है या नहीं। अगर आपका पेंशन रुका हुआ है तो लास्ट पेंशन आपको किस मंथ में मिली थी। अगर आपका पेंशन रुका हुआ है तो उसका क्या रीजन है और उसका क्या सॉल्यूशन है ताकि आपका जो पेंशन है वो फिर से स्टार्ट हो सके। तो दोस्तों इसके लिए जब आप अपने EPF के पेंशन वाले पोर्टल को ओपन कर लेते हैं तो यहाँ पे आपको लेफ्ट हैंड साइड में आपको कुछ ऑप्शंस मिलेंगे। इन ऑप्शंस में से आपको लास्ट ऑप्शन मिलेगा नो योर पेंशन स्टेटस का, आप इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। उसके बाद पेंशन स्टेटस को चेक करने के लिए कुछ इंफॉर्मेशन आपसे मांगी जाएगी, जहां पे सबसे पहले आप यहां पे इशूड ऑफिस को सिलेक्ट करेंगे, यानी कि यहां पे आप सिलेक्ट करेंगे कि किस डिस्ट्रिक्ट में आपका पीएफ ऑफिस था। उसके बाद जैसे ही आप अपने इशूड ऑफिस को सिलेक्ट कर लेते हैं तो सामने आपको ऑफिस की आईडी नजर आ जाती है। उसके बाद सामने आपको PPO नंबर डालना होता है। तो दोस्तों एक चीज मैं आपको बता देना चाहता हूं कि PPO नंबर में आपकी ऑफिस आईडी भी होती है, तो ऑफिस आईडी यहां पे ऑलरेडी डली हुई है, तो आपने सिर्फ यहां पे PPO नंबर डालना है। उसके बाद ठीक नीचे आपको एक बटन नजर आएगा गेट स्टेटस का, आप इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। उसके बाद ठीक नीचे आपके सामने बेनिफिशियरी की जो डिटेल्स है वो ओपन हो जाएगी, जिसमें आपको बेनिफिशियरी का नाम नजर आ जाएगा, पेंशन का टाइप नजर आ जाएगा, बेनिफिशियरी डेट ऑफ बर्थ नजर आ जाएगी, साथ के साथ लाइफ सर्टिफिकेट आपने लास्ट किस ईयर में सबमिट कराया था वो नजर आ जाएगा, पेंशन स्टॉप डेट नजर आ जाएगा, रीजन ऑफ स्टॉप भी आपको यहाँ पे नजर आ जाएगा, साथ के साथ आपको रीजन फॉर रीस्टार्ट का भी ऑप्शन नजर आ जाएगा। उसके बाद pension paid up to EPFO, यानी कि कब तक पेंशन पे की गई है वो आपको यहाँ पे मंथ और ईयर आ जाएगा। उसके बाद ठीक आगे आपको व्यू डिटेल्स आ जाएगा। और दोस्तों यहाँ पे आपको जो बेनिफिशियरी की डिटेल दी गई है, अगर आप इस डिटेल को और भी ज्यादा डिटेल में चेक करना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, तो व्यू डिटेल्स के ठीक नीचे आपको व्यू का एक बटन नजर आएगा, उस पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। चलिए मैं आपको दिखा देता हूं। तो ये देखिए दोस्तों, अब यहाँ पे बेनिफिशियरी की जो डिटेल है वो और भी ज्यादा डिटेल में ओपन हो चुकी है। यहाँ पे सबसे पहले लिखा हुआ है pension has been credit up to October 2022, यानी कि इनकी जो लास्ट पेंशन इनको रिसीव हुई है वो अक्टूबर 2022 की रिसीव हुई है। ठीक नीचे लिखा हुआ है कि please submit digital life certificate either through Umang mobile app, Umang mobile face app, common service centre, EPFO field office या बैंक। यानी कि इनकी जो पेंशन रुकी है वो इसलिए रुकी हुई है क्योंकि इन्होंने डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट जमा नहीं कराया है। इनसे बोला जा रहा है कि आप डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट जमा कराइए उमंग एप्लीकेशन से, उमंग मोबाइल फेस ऐप से, common service centre, EPFO field officer office से, या आप बैंक में जाके करवाइए। ठीक नीचे लिखा हुआ है pensioner can submit the life certificate on paper with genuine reason for non submission of digital life certificate. यानी कि यहां पे बोला जा रहा है कि कोई भी पेंशनर जो है वो ऑन पेपर भी अपना डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट जमा करा सकता है, लेकिन उनको एक जेन्युइन रीजन देना पड़ेगा कि उन्होंने डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट क्यों नहीं जमा कराया और क्यों नहीं करवा पा रहे हैं। और दोस्तों नीचे लिखा हुआ है monthly pension will be resume on receipt of life certificate either digital और मैनुअल, यानी कि डिजिटली या मैनुअली अगर उनको लाइफ सर्टिफिकेट मिल जाता है तो आपकी मंथली पेंशन फिर से स्टार्ट हो जाएगी। तो दोस्तों यहां तक तो हमने देखा कि कैसे आप बड़े ही आसानी से अपने पेंशन का स्टेटस चेक कर सकते हैं, लेकिन अब हम आगे देखेंगे कि कैसे आप अपने PPO नंबर की जो डिटेल है वो डिटेल में देख सकते हैं और साथ के साथ कैसे आप अपने मंथली पेंशन का जो स्टेटमेंट है वो देख सकते हैं, यानी कि पेमेंट की पूरी क्वेरी कर सकते हैं। तो चलिए अब हम वो देखते हैं। तो दोस्तों इसके लिए जब आप EPF के पेंशन वाले पोर्टल पे आ जाते हैं तो आपको फिर से लेफ्ट हैंड साइड में कुछ ऑप्शंस मिलते हैं, जिसमें से सेकंड लास्ट ऑप्शन है PPO inquiry slash payment inquiry. तो आप इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपसे आपकी कुछ इंफॉर्मेशन फिर से मांगी जाएगी, जिसमें से सबसे पहले आप इशूड ऑफिस यहां पे सेलेक्ट करेंगे, यानी कि जिस डिस्ट्रिक्ट में आपका EPF ऑफिस था वो सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद ठीक आगे ऑफिस आईडी में आपकी ऑफिस की जो आईडी होगी वो ऑटोमेटिकली यहां पे आ जाएगी। उसके बाद ठीक आगे आप PPO नंबर एंटर कर देंगे। उसके बाद ठीक नीचे पेंशनर की जो डेट ऑफ बर्थ है वो आपको एंटर करनी पड़ेगी। उसके बाद ठीक नीचे आपको कैप्चा कोड नजर आएगा, जिसको आप एज इट इज यहाँ पे एंटर कर देंगे। फिर आपको ठीक नीचे सबमिट का एक बटन नजर आएगा, सबमिट के बटन पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपके सामने ये वाला पेज नजर आने लग जाएगा। इस वाले पेज पे अगर आप लेफ्ट हैंड साइड में देखेंगे तो आपको दो ऑप्शन नजर आएंगे। पहला है पेंशन पेमेंट इंक्वायरी, यानी कि इसमें आपको जो भी पेंशन मिली है मंथली उसकी स्टेटमेंट देख सकते हैं। उसके बाद है PPO इंक्वायरी, यानी कि इस PPO नंबर के अंदर जो भी डिटेल होएगी वो सारी आपको PPO इंक्वायरी में मिल जाएगी। चलिए हम यहाँ पे एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले हम क्लिक करते हैं पेंशन पेमेंट इंक्वायरी पे। उसके बाद अगर आप देखेंगे तो राइट हैंड साइड पे यहाँ पे आपको पूरी स्टेटमेंट ओपन नजर आएगी कि आपको किस किस मंथ में कितना कितना अमाउंट पेंशन के रूप में मिला है। यहाँ पे जो आपकी लास्ट एंट्री है वो है अक्टूबर 2022 की, यानी कि लास्ट के जो पेंशन मिली है वो अक्टूबर 2022 में मिली है, उसके बाद कोई भी पेंशन नहीं मिली है, तो उसकी कोई भी एंट्री आपको यहाँ पे नजर नहीं आ रही है। क्योंकि दोस्तों इस पेंशनर ने अपना डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट अभी तक जमा नहीं कराया है, जिसकी वजह से अक्टूबर 2022 से इनकी पेंशन रुकी हुई है। लास्ट जो पेंशन मिली थी वो अक्टूबर 2022 में मिली थी, उसके बाद इनको कोई भी पेंशन नहीं मिली है। चलिए अब देखते हैं PPO इंक्वायरी में हमें क्या डिटेल देखने को मिलती है। तो दोस्तों जैसे ही आप PPO इंक्वायरी पे क्लिक करेंगे तो राइट हैंड साइड में आपको PPO नंबर की पूरी डिटेल ओपन हो जाएगी, जिसमें से सबसे पहला है कि जिस मेंबर का ये PPO नंबर है उस मेंबर की पर्सनल डिटेल क्या है, उसमें यहाँ पे आपको पर्सनल डिटेल नजर आ जाएगी। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको यहाँ पे सर्विस डिटेल नजर आ जाएगी, यानी कि इस EPF मेंबर ने कब से कब तक जॉब करी है और कब यहाँ पे एग्जिट की गई है और एग्जिट का रीजन क्या है और कब से कब तक इन्होंने जॉब करी है, उसकी सर्विस हिस्ट्री क्या है। इस तरह की बहुत सारी डिटेल आपको यहाँ पे सर्विस डिटेल्स में नजर आ जाएगी। उसके बाद ठीक नीचे आपको कम्युनिकेशन डिटेल्स नजर आएगी, जहां पे आपको इस मेंबर का जो है एड्रेस नजर आ जाएगा। उसके बाद ठीक नीचे आपको फैमिली डिटेल्स में इस मेंबर की जो फैमिली है उसकी डिटेल आपको नजर आ जाएगी। उसके बाद बैंक डिटेल्स में इस मेंबर ने अपने जिस फैमिली मेंबर को ऐड किया है उस फैमिली मेंबर के जो बैंक की डिटेल है वो आपको इस वाले सेक्शन में नजर आ जाएगी। और दोस्तों अगर आप इस डिटेल को सेव करना चाहते हैं तो यहाँ पे एक और ऑप्शन दिया गया है सेव एज पीडीएफ का, जो कि आपको बॉटम में राइट हैंड साइड पे नजर आएगा। आप चाहते हैं तो इन पूरी डिटेल को सेव करके रख सकते हैं। इसी तरीके से अगर आप मंथली पेंशन के स्टेटमेंट को भी अगर सेव करके रखना चाहते हैं तो यहाँ पे भी आपको सेव एज पीडीएफ का बटन नजर आ जाएगा। यहाँ पे क्लिक करके आप इस पूरी स्टेटमेंट को सेव करके रख सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैंने पूरी कोशिश करी कि आपको डिटेल में ये सारी जानकारी दे सकूं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए, और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि इसी तरह की लेटेस्ट और यूजफुल वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।